आने निये प्रधानमंती नरेंद मोदी जी मनिपूर के बोल लिए एक बार एक इसमी के बोल लिए हो एक बोल लिए दोर इसमीन हो औरह को आई खोर्क होश ऑन अाई लूह गब छरह को मनिप डोल लग्राटी हो ऊगाईद ईसली जयाँ एडने वेलिएग लूठाई टॉब लिए ब тобой प्रदान मंती जी बोलेंगे मनिपूर के मेने एकमानी सदेश को पहले ही बोलने का मुका दे देता है मन इनकी पार्टी से नो मेंबर बोलें पताइए इनको नो मेंबर बिलाए आतों आज़र्णियस सभापती जी मैराष्ट पती जी के भाष्ण के प्रती आभार व्यक्त करने के लिए उपस्तित हुआ हूं आज़र्णियस सभापती जी हमारे आज़र्णियस राष्ट पती जी ने विक्सीद भारत के संकल्प को अपने प्रवचन में विस्तार दिया है आज़र्णियस राष्ट पती बहुदाया ने एहम विशय उठाये हैं आज़र्णियस राष्ट पती जी ने हम सब का अर्देश का मारवर्चन किया है इसके लिए महराष्पती जी का रदय से अभार व्यक्ष्ट करता है आज़र्णियस सभापती जी कल और आज कई मान्य सदस्यों ने राष्पती जी के अभिवाशन पर अपने विचार व्यक्ष्ट किये है मैं विशेश करके जो पहली बार साउसद बन करके हमारे बीच आए है और उनमें से कुछ आदर्णियस साथ्यों ने अपने जो विचार व्यक्ष्ट किये है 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 साउसद के है सभी नियमों का पालन करते हुए किये उनका वहवार ऐसा था जैसे एक अनुभवी साउसद का होता है और इसलिए प्रथम बार आने के बावजुद भी उन्होंने सदन की गरीमा को बढ़ाया है और उन्होंने अपने विचारों से इस डिबेट को और अधिक मुल्यवान बनाया है आदर्णियस सभावती जी देश ने एक सभल चुनाव अभियान को पार करते हुए विश्व को दिखा दिया है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव अभियान था देश की जनता ने दुनिया के सबसे बड़े चुनाव अभियान में जनता ने हमें चुना है और आदर्णियस सभावती जी मैं कुछ लोगों की पीडा समझ सकता हूं कि लगातार जूट चलाने के बावजुद भी उनका गोर पराजय हुआ ळौग कंत्र की मानने मानने प्रचिवशके नेता ने प्रचिवशके नेता ये आपके लिए यह तरीका ठीक नहीं है आपका नो यह गलत तरीका आपका और यह तरीका इस तरीके से निचलेगा अभी कुल नो गलत तरीका नो ऐसे संसद के अंदर गरीमा बनागे रखें आप आप गरीमा को तोड़ना चाहते हैं आप संसर मर्या पीजे पीट पीजे निकरें आप आपको गरीमानी संदन की डारेक्शन देदें आप बेल में आने के लिए लोगों को यह आपको यह प्रतिवास के नेता है आप नो गलत तरीका आपका अबाने प्रतान अंती लिए अधानिया सभाबत जी ए विश्व का सबसे बड़ा चिनाव भ्यान और उसमें भारत की जंक्ना ने हमें तीसरी बार देश की सेवा करने का मोका दिया है यह अपने आप में लोगतांतरिक विश्व के लिए हमें बहुत ही महत्रपून घटना है बहुत ही गवरवपूर्ण घटना है आधनिया सभापती जी हमें हर कशोड़ी पर कसने के बार देश की जंता ने ये जनादेश दिया है जंता ने अमारे कि दश साल के ट्रेक रेकॉर्ड को देखा है जंता ने देखा है कि गरीबों के कल्यार के लिए हमने जिस समर्पन भाव से जंग सेवा ही प्रभू सेवा इस मंत्र को चरितार्थ करते हुए हमने जो कार्य किया है उसके कारां बस साल में 25 करोर गरीब गरीबी से बाहर निकले देश की आजहादी के कालखन में इतने कम समय में इतने लोगों को गरीबी से बाहर निकालने का यह सफल प्रयास इस चुनाओं में हमारे लिए आशुरवात का कारां बना है अधरिये सभापती जी हम 2014 में जब पहली बार जीत करके आए थे तो चुनाओं के अभियान में भी हमने कहा था कि हमारा करप्शन के पती जीरो तॉलन्स रहेगा और आज मुझे गर्व है कि हमारे शर्कार ने देश का सामान मानवी जो करप्शन के काएं पीडी था देश को करप्शन ने दिमक की तरह खोखला कर दिया है ऐसे में दस्चा चार के पती हमारी जो जीरो टॉलन्स नीती है आज देश ने हमें उसके लिए आफिर्वाद दिये है आज दुनिया भर में भारत की सांख बड़ी है आज जिश्व में भारत का गवरव हो रहा है और भारत के तरी बेजने का नजरिया भी एक गवरव कोन नजरिया हर भारत वाची अनुभव करता है आज देश की जंता ने देखा है कि हमारा एक मात्र लक्स नेशन फस्त है भारत सर्व प्रथम है रिफोर्म थे उस रिफोर्म को भी हमने लगातार जारी रखा है दस्वर्ज में हमारी सरकार सबका साथ सबका विकार इस मंत्र को ले करके लगातार देश के सबी लोगों का कल्यान करने का प्रयास करती रही है आधनिय सभापती जी हम उस्सिद्धांतों को समर्पिद है जिसमें भारत के समिधान के स्ट्रीट के नुसार सर्व पंत संभाव उस विचार को सर्वो परी रखते हुए हमने देश की सेवा करने का प्रयास किया आधनिय सभापती जी इस देश ने लंबे अर्चे तक तुष्टी करन की राजवीती भी देखी इस देश ने लंबे अर्चे तक तुष्टी करन का गवर्णन्स का मोडल भी देखा देश ने पहली बार सेक्विलर्यम का एक पूरा हमने जो प्रयास किया और वो हमने तुष्टी करन नहीं संतुष्टी करन उस संतुष्टी करन के विचार को ले करते हम चले हैं और जब हम संतुष्टी करन की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि हर योजना का सेचुरेशन गवर्णन्स की आखरी व्यक्तिता कुहतेने की हमारी जो संकल्पना है इसको परिपूर्ण करना और जब हम सेचुरेशन के सिधान को लेकर चलते हैं तब सेचुरेशन सच्चे अर्थ में सामाजी की न्याय होता है सेचुरेशन सच्चे अर्थ में सेकुलरिजम होता है और उसी को देश की जनता ने हमें तीसरी बार बिठा करके महर लगा दी है आदरिये सभापती जी अपीजमेंट ने इस देश को तबाह करके रखा है और इसलिए हमने जस्टिस तो आल अपीजमेंट तो नन इस द्धान को लेकर के हम चले हैं आदरिये सभापती जी दस साल के हमारे कार को देखने परखने के बाद भारत की जंता ने हमारा सबर्थन किया है आदरिये सभापती जी हमें फिर एक बार 140 करोर देश वाचों की सेवा करने का मौका बिला है आदरिये सभापती जी इस चुनाओं ने इस बात को सिद्ध किया है कि भारत की जंता कितनी परिपक्वा है भारत की जंता कितने विवेक पुर्ण रुप से और कितने उच्च आदर्शों को ले करके अपने विवेक का सद बुद्ध से उप्योग करती है और उसी का नतीजा है कि आज तीसरी बार हम आपके सामने देश की जंता के सामने नमरता पुर्वत सेवा करने के लिए उपस्तित हुए है आदर्शनियस सभापती जी देश की जंता ने हमारी नीतियों को देखा है हमारी नियत हमारी निष्टा उस पर देश की जंता ने भरोशा किया है आदर्शनियस सभापती जी इस चुनाओ में हम जंता के बीच एक बड़े संकल्प के साथ देश की जंता के पाथ आशिरवाद मांगने के लिए गए थे और हमने आशिरवाद मांगा था विक्सीद भारत के हमारे संकल्प के लिए हमने विक्सीद भारत के मिरमार के लिए एक प्रतिवद्धा के साथ एक सुब निष्टा के साथ जंड सामान का कल्यान करने की इरादे से हम गए थे जंता ने विक्सीद भारत के संकल्प को चारचान लगा करके हमें फिर से एक बार विद्धाई बना करके देश की जंता की सेवा करने का नोता दिया है आदर्य सभापती जी जब बेश विक्सिद होता है तब कोटी कोटी जनों के सपने स्पूरे होते है जब बेश विक्सिद होता है तब कोटी कोटी जनों के संकल्प को सिद्ध होते है आदर्य सभापती जी जब बेश विक्सिद होता है तब आने वाली पीडियों के लिए भी एक मजबूत नीव उनके सपनों को पुरा करने के लिए तयार हो जाती है आग इनिये सभापती जी विक्सीज भारत का सीधा सिधा लाब हमारे देश के नागरी कोंति गरीमा हमारे देश के नागरीतों के quality of life के सुधार ये स्वाभावी हमें विक्सीज भारत होने से देश के कोटी जनों के भाग्य में आता है आज आती के बाद मेरा देश का सामान नागरी इन चीजों के लिए तरस्ता रहा है आदनियत समय पती जी जब विक्सीद भारत होता है तब हमारे गाओं की स्थिति हमारे शहरों की स्थिति उसमें भी बहुत बड़ा सुधार होता है गाओं के जीवन में गवरों भी होता है गरीमा भी होती है और विकास के नएने आउसर भी होते है हमारे शहरों का विकास भी एक आउसर के रुप में विक्सित धारत में उभरता है तब दुनिया की विकास यात्रा में भारत के शहर भी बराबरी करेंगे ये हमारा सपना है आदरीयिस सभापती जी विक्सित भारत मघतलब होता है सोटीपोटी नागरीकों और तोटीपोटी आउसर उपलब्द होते हैं अनेक अनेक आउसर उपलब्द होते हैं और वह अपने तो शल्य अअ पनी खेंटाव और शंव्टिन के मुझार्व विकास की नई सिमाओं को प्राप्त कर सकता है कि अधिनियत सभापती जी मैं अधिनियत सभापती जी अधिनिया सभापती जी मैं आज आपके माध्यम से देश वाचों को विश्वाच दिलाता हूँ कि विट्षिद भारत के जिस संकल्प को लेकर कि हम चले हैं उस संकल्प की पूर्ती के लिए हम बर्सक प्रयास करेंगे पूरी निश्चा से करेंगे पूरी इमांदारी से करेंगे और हमारा समय का पल पल और हमारे सरीर का कान कान हम देश वाचियों को बिख्षिक भारत के सपने को पुरा करने के लगाएंगे हमने देश की जंता को कहा था 24 by 7 और 2047 आज मैं इस सदन मैं दोहराता हूँ कि हम उस काम को अवज से पुरा करेंगे आजनी सभापती जी 2014 के उन दिनों को याद कीजिए उन 2014 के उन दिनों को याद करेंगे तो हमारे धान में आएगा कि हमारे देश के लोगों ने उनका आत्पविस्वा सोच चुका था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था ऐसे समाए 2014 के पहले बेश ने जो सबसे बड़ा नुक्सान भुगता था जो सबसे बड़ी अमानक खोई थी वो था देश वाच्चों का आत्म विश्वास और जब विश्वास और आत्म विश्वास हो जाता है तब उस व्यक्ति को उस समाज को देश को खड़ा होना मुश्गिल हो जाता है और उस समाज सामान मानवी के मूँ से यही निकलता था कि वो इस देश का कुछ हो नहीं सकता उस समाज हर जगा पे यह शात सब्द सुनाई देते थे इस देश का कुछ नहीं हो सकता यही शब्द 2014 के पहले सुनाई देते थे भार्तियों की हताशा के इन साथ सब्द एक प्रकार से पहचान बन गए थे उस समाए आए दीन अखबार खोलते थे तो गोटालों की खबरे ही परवे को मिलते थे और सैंकडो करोड के घोटाले रोज नए घोटाले गोटालों की घोटालों से इस परदा यह गोटाले बाज लोगों के गोटाले इसी का यह कालखंड था और बेशर्मी के साथ सारवजरी ग्रूप से स्विकार भी कर लिया जाता था कि दिल्ली से एक उर्पया निकलता है तो पंदरा पैसा पहुंचता है एक रुप्ये में पच्चासी पैसे का गोटाला इस गोटालों की दुनिया ने देश को निराशा की गर्थ में डुबो दिया था पालिसी परलिसिस था फ्रेजाइल खावी में पहुंच चुके थे बाई बतीजा बाद इतना फैला हुआ था कि जिसके लिए सामान नौजवान तो आशा छोड़ चुका था कि अगर कोई सिफारिस करने वाला नहीं है तो जिन्दगी अटक जाएगी ये स्थिती प्रादा हुई थी गरीब को घर लेना हो हजार रुप्य की रिश्वत देनी पड़ती थी आदनी सभापती जी अरे गैस के कनेक्शन के लिए मेंबर पार्लमेंट के हाँ सांसदों के हाँ अच्छे अच्छों को चक्कर काटने पड़ते थे और वो भी बीना कट के लिए गैस के कनेक्शन नहीं मिलते थे आदने सभापती जी मुप्त राशन भी पता नहीं कब बाजार में दुकान पर बॉर्ड लटक जाए हक का राशन नहीं मिलता था उसके लिए भी रिश्वत देनी पड़ती थी और हमारे जादातर भारतिय भाई भेहन इतने निरास हो चुके थे कि वो अपने भाग्य को देश दोस्त दे करके अपने रशीम को दोस्त दे करके जिंदगी कांटने के लिए मजबूर हो जाते थे आजर्णिय सभापती जी वो एक वक्त पता 2014 के पहले जब वो साथ सब्द हिंदुस्तान के जन्मन में स्थिर हो चुके थे निरासा की गर्थ में डुबा हुआ समाथ था तब देश की जंता ने हमें सेवा करने के लिए चुना और वो पल देश के परिवर्तित यूग का प्रारंभ हो चुका था और दस शान में मैं कहूंगा मेरी सरकार की अनेक सफलता है अनेक शिद्धियां है लेकिन एक शिद्धि जिसने हर शिद्धियों में भी जोल भर दिया जा तांकत भर दी वो थी देश निराजशा की गर्त में से निकल करके आजशा और विश्वास के साथ खड़ा हो गया देश में आजप विश्वास भुलनली पर पहचा और उसके करेंट वो सब वक्त करा जो सब्दे थे देश की वाप्रिडी के डिश्वाइए निकल ले लगे देरे देश के मन में स्थीर हो गया जो दोजार चाहुदा से पहले कहते जो कुछ नहीं हो सकता वो कहने लगे जब इस देश में सब कुछ हो सकता है इस देश में सब कुछ संबह हुआ है यह विश्वास जताने का काम किया हमने जब हमने सब से पहले तेश फाइव जी रोल आउट हमने दिखाया आज देश कहने लगा तीबर जटी से फाइव जी का रोल आउट होना देश जवरों से कहने लगा भारत कुछ भी कर सकता है आजनियत सभापती जी वो एक जमाना था जब कोईले गोठाले में बड़ों बड़ों के हाथ काले हो चुके थे आज कोईले का सर्वादिक उत्पात सर्वादिक प्रोड़क्शन आज कोईल प्रोड़क्शन के जुक्रम हुए है अब भारत कुछ भी कर सकता है आजनियत सभापती जी वो एक समय था 2014 के पहले जब फोन बैंकिंग फोन बैंकिक करके बड़े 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 बैंक गोठाले किये जा रहे है अपनी पर्सनल प्रोपर्टी के तरह बैंक का खजाना लूट लिया गया था आजनियत सभापती जी 2014 के बाद नीतियों में परिवर्तन निर्णयों में गती निष्ठा पमानित्ता की अरुची का परणाब है दुनिया की अच्छी बैंकों में आज भारत की बैंकों का स्थान बन गया आज भारत की बैंक सरवादिक मुनाफा करने वाली बैंक बन गई और लोगों की सेवा करने के लिए आजनियत सभापती जी 2014 के पहले वो भी एक वक्त था कि जब आतंकी आ करके जीच चाहें वहाँ जब चाहें वहाँ हमला कर सकते थे 2014 के बार तुकि ये बनी कि जब वहाँ उस समय 14 के पहले निर्दोष लोग मारे जाते थे हिंदुस्तान के कौने को टार्गेट किया जाता था और सरकारे चूप चाह बैठी रहती थी मूँ तक खोलने को तयार रही थी आज 2014 के बाद का हिंदुस्तान गर्मे गुश कर मारता है सर्जिकल स्टाइक करता है एर स्टाइक करता है और आतंगबाद के आकाओं को भी सबक सिखाने का सामर्थ दिखा दिया है आज आज अधनियस सभापती जी देश का एक एक नागरिक जानता है कि अपनी सुरक्षा के लिए भारत कुछ भी कर सकता है आज अधनियस सभापती जी आर्टिकल 370 इसकी पूजा करने के बाले लोगों ने वोट बैंक की राजनित्य का हत्यार बनाने वालों ने 370 को उसने जम्मू कश्वीर का जो हालात कर दिये थे वहांके लोगों के अधिकार छीन लिये थे भारत का संभीधान जम्मू की इस कश्वीर की सीमा में प्रवेस नहीं कर सकता था और यहां संभीधान सर पे रख करके नाचने वाले लोग संभीधान को जम्मू कश्वीर में लागू करने का हौसला नहीं रखते बाबा साम्मे अंबेड करका पान किया करते थे और 370 का वो जमाना था सेनाओं पर पत्थर चलते थे और लोग निराशा में डूप करके कहते थे अब तो जम्मू कश्मीर में कोई हो नहीं सकता है आज अर्टिकल 370 की दिवार गिरी पत्थर बाजी बंद है लोग तंत्र मजबूत है और लोग बढ़ चट करके भारत के समयधान में बरोसा करते हुए भारत के तरंगे जंडे पर बरोसा करते हुए भारत के लोग कंत्र में भरोसा करते हुए बढ़ चट करके के मतदान करने के लिए आगे आ यह साफ साफ दिखाई देता है आधनियत सभापती जी एक सो चालीस करोर देश वाजियों में एक विश्वास पादा होना यह उम्मीद और जो विश्वास जटता है तो विकांस का वो ड्राइमिंग फोस बन जाता है इस विश्वास ने विकांस का ड्राइमिंग फोस का काम किया आधनियत सभापती जी यह विश्वास विक्षी भारत संकल्प से सिद्धी का विश्वास है आज इंडेस सभापती जी जब आज आजी का जंग चल रहा था और जो भाव डेश में था जो जोसता उत्साता उमंग था जो विश्वास था कि आज हदी लेके रहेंगे आज देश के कोटी कोटी जनों में वो विश्वास पैदा हुआ है जिस विश्वास के खैरें आज विक्षी भारत होना एक प्रकार से उसकी मजबूत नीव इस चुनाओं में चलान्याद हो चुका है जो ललक आज हादी के अंदोलन में थी वोही ललक विक्षी भारत के इस सपने को साकार करने में है आजनिय सवापती जी आज भारत के लक्ष बहुत बिराठ है और आज भारत को एक ऐसी सिटी पे दस साल में पहुँचा है कि हमें खुद से हिस्ट परधा करनी है हमें ही अपने पुराने रेकॉर्ड तोड़ने हैं और नेक्स लेवल पर हमें हमारी विकांज की आत्रा को ले जाना है दस वर्सों में खारत विकांज की जिस हुचाई पर पहुचा है वो हमारी प्रतिस परधा का एक मार्क बन चुका है एक बेंचमार्क बन चुका है पिछले दस साल में हमने जो स्पीड पकड़िये है अब हमारा मुकाला अब हमारा मुकाबला उसी स्पीड को और ज्यादा स्पीड में ले डाने कहा है और मेरा विश्वास है देश की इठा को हम उसी गपी से पुरा करें आधनिय सभापती जी हम हर सभलता को हर सेक्टर को नेक्स लेवल तक ले जाएंगी आधनिय सभापती जी दस सालों में खारत की एकोनोमी को दस साल के अलपकाल में हम दस नमबर से एकोनोमी को पांच नमबर पे ले गए है अब हम नेक्स्ट लेवल पर जाने के लिए जिस गती से निकले हैं अब हम देश की एकोनोमी को नंबर तीन पर ले जाएंगे आधनियत सभापती जी दज सालों में हमने थारत को मोबाइल फोन का बड़ा मैनुफेक्टरर बना दिया हारत को मोबाइल फोन का बड़ा एक्पोर्टर बना दिया अब यही काम इस हमारे टेनियोर में सेमी कंड़क्टर और अन्ने सेक्टर्स में हम करने जा रहे हैं दुनिया के महत्वपूर कामों में जो चीप्स काम में आएगी वो चीप्स मेरे भारत की मिट्टी में तयार हुई होगी मेरे भारत के नव जवानों की बिद्वी तक परना होगा मेरे भारत के नव जवानों के परिशम तक परना होगा यह विश्वास हमारे दूट आधनी सभापती की हम आधनी भारत की तरफ पिजाएंगे हम विकास की नई आचाहियों को लेकिन हमारी जड़े जमिन से जुड़ी रहेगी हमारे पैर देश के जंसामान्य की जिंदगी से जुड़े रहेंगे और हम चार करोड गरीबों के घर बना चुके हैं आधनी सभा में वाले इस टेनियोर में तेजगती से चीन करोड और घर बना करके इस देश में किसी को भी खड़के मिना रहना होना पड़े कि हम देखेंगे आधनिया सभावतिजी दस साल में विमैन से भेल गुप में हमने देश की कोटी-कोटी बेहनों को एक बहुत सभलता प्रवगन में आगे बड़े हैं अब हमने उसको नेक्ट लेवल पर दे जाने वाले हैं अब हमारे विमैन सेल्फ हेल्प कुप में जो बहने काम करेंगे उनकी आर्थिक गत्विदी इतनी बढ़ाना चाहते हैं उसका इतना विस्तार करना चाहते हैं कि हम बहुत कम समय में तीन करोड ऐसी बेहनों को लगपती दीदी बनाने का संकल्प ले करके चलने वाले हैं आदिरियत सवापती जी मैंने पहले भी कहा है आज मैं फिर से दोरा आउं हमारी तीसरी टम में इसका मतलब है हम तीन गुना स्पीड से काम करेंगे हमारी तीसरी टम का मतलब है हम तीन गुना शक्ति लगाएंगे हमारी तीसरी टम का मतलब है हम देश वाच्यों को तीन गुना परिनाम ला करके देंगे मर्कुर को इसाब को इसाब को इसाब को इसाब को इसाब को अपने सदर्शे करों नायता प्रतीपक से महाने सब मेरे सब को मोगा दिया आपने नवा मिनिट बोला यह संसद में तरीका ठीक नहीं है मैं अगरे गरूँ आप इस तरीके से शंसद की मर्यादा वबनाए उचित नहीं है आप जाए बेल में जाए बेठिये आपको परियाद समय परियाद दूसर दिया आपको नबबा मिर्ट बोलने दिया और समय तुरा दिया आपकी सभी सदेशोवर बोलने का असर दिया लेकिन आप जब सदेन के नेता दोलते हैं जिस तरीके का व्यार करते हैं यह संसदिय परंप्राओं के अंगरूप नहीं है और यह इतने बड़ी पार्टी जो नेकराथ चब्रेए हो उसकी परंप्राओं के अंगरूप ही नहीं है यह बात साल ऐसे चड़ने वाला नहीं है कि आधनिया सभापती जी अ अधनिया सभापती जी अ एंडिये का तीसरी बार है सरकार में आना यह एक ऐति हाँ सी घटना है आजादी के बाद ये सवभाग ये दूसरी वार इस देश में आया है और साथ साल के बाद आया है जिसका मतलब ये सिद्धी पाना कितना कठोर परिशम के बाद होता कितना अभुत्पुर्व विश्वा संपदन होने के बाद होता ऐसा ही राजवीती के खेल से नहीं होता है जनता जनारदन की सेवा से प्राप्त आशिर्वाद से होता है आजनिय सभापती जी जनता ने हमें श्थीरता और मिरंतरता इसके लिए जनादेश दिया लोग सभाच चुनाओं के साथ ही आजनिय सभापती जी लोगों के नजर से चीजे जरा ओजल हो गए लोग सभाच चुनाओं के साथ हमारे देश में चार राज्जों के भी चुनाओं हुए और आदनिय सभापती जी इन चारों ही राज्जों में अटिये ने अभूत पुर्वत सफलता प्राप्त की है अभूत पुर्वत सफलता प्राप्त है हमने शांदार बिड़े प्राप्त की है महा प्रभू जगनाज जी की दर्ती उडिशा ने हमें घर को राचिरवाद दिया है आदनिय सभापती जी आंद्रप्रदेश एंडिये ने क्लीन स्वीप किया है सुच्छ बादर से अंतर में भी ये नजर नहीं आते हैं आदनिय सभापती जी अरुनाज जल प्रदेश हम फिर एक बार सरकार बनाई है अभी छे महने पहले ही आदनिय सभापती जी आपका होम प्रेयर राजिस्थान मत्य प्रदेश और चत्ति गड़ में हमने प्रतन विजय पाया है आदनिय सभापती जी हमें नए नए शेत्रों में जन्ता का प्यार मिल रहा है जन्ता का आशिरवाद मिल रहा है आदनिय सभापती जी बीजे पीने केरला में इस बार खाता थोला है और बड़े गर्व के साथ केरला था हमारे सांथन हमारे साथ बैठते है तमिल नाड़ू में कई सीटों पर बीजे पी ने दमदार उपस्ति की दर्ज़ किया करनाटक यूपी और राजस्तान में पीछली बार की तुलना में बीजे पी का वोट परसेंट बड़ा है आने वाले समय में तीन राज्यों में चुनाव है जिन राज्यों में चुनाव उसमें से तीन की में बात करता है महराष्ट्र, हरियाना और जार्खन यहां चुनाव आ रहे हैं आधनिय सभापती जी पिछली विदान सभा में इन तिन राज्यों में जितने वोट मिले थे इस लोग सभाच चुनाव में इन तिन राज्यों में में उससे भी जादा वोट मिले आधनिय सभापती जी पंजाम में भी हमारा बुद्पुर्वा प्रदर्शन रहा है और हमें बड़त मिली है जनता जनारदन का भरपुर आशुरवाद हमारे साथ है आधनिय सभापती जी बच्चे का मन बहला देते तो आज कल बच्चे का मन बहला देका काब चल रहा है और कॉंग्रेस का कॉंग्रेस के लोग और उनका इकोसिस्टिम आज कल ये मन बहला देका काब कर रहा है आधनिय सभापती जी 1984 उस चुनाव को याती जी उसके बाद इस देश में दस लोग सभा के चुनाव हुए 84 के बाद दस दस लोग सभा के चुनाव हुए के बाव जी पी कॉंग्रेस जाइसो के आंकड़े को छू नहीं पाई है इसमार किसी तरह 99 निन्ना नबे के चक्कर में फसे गए है आधनिय सभापती जी मुझे किस्सा याद आता है अजय किस्सा याद आता है आधनिया जी तरह आता है आधनिया जी इसमार आता है कि अधने सभापती जी कि मुझे एक किसा याद आता है कि अधने सभापती जी कि मुझे किसा याद आता है नाइंटीन नाइं मार्फ लेकर एक बालत कि मंट में गूम रहा था और देश सब को दिखाता था देखो कितने जादा मार्फ आये हैं तो लोग भी जब नाइंटीन नाइं फुनते थे तो सावाजी देते थे बहुत उसको हुसला बुलंद करते थे तो फिल्म के टीचर आये किस बात कि मिठाई बात रहे हो यह सो में से नाइंटीन नहीं लाया यह तो फाइव हंड़ेट फॉर्टी थी में से लाया है अब उस बालक बुद्धी को कौन समझाए कि तुमने फेल होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है कॉंग्रेस के नेताओं के बयानों में यह बयान बाजी ने शोले फिल्म को भी पिछे छोड़ दिया है आप सब को शोले फिल्म के वह मौसी जी याद होगी तीसरी बार तो हा रहे हैं पर मौसी यह बात तो सही है तीसरी बार ही तो हा रहे हैं पर मौसी मोरल वित्करी तो है ना आदनियत सभापती जी तेरा रज्जो में जीरो सिटे आई हैं अरे मौसी तेरा रज्जो में जीरो सिटे आई हैं पर हीरो तो है ना आदनियत सभापती जी अरे पार्टी की लुटिया तो दुबई है अरे मौसी पार्टी अभी भी सासे तो ले रही है मैं कांग्रेस के लोगों को कहूंगा जना देश को फर्जी जीत के जस्न में मत दबाओ जना देश को फर्जी जीत के नशे में मत दबाओ उजस्न में मत दबाओ इमामदारी से बेश वाचियों के जना देश को जरा समझने की कोशिश करो उसे स्विकार करो आधनियत सभावती जी मुझे नहीं पता कि कॉंग्रेस के जो साथी दल है उन्होंने इस चुलाओं का विश्लेशन किया है कि नहीं किया है कि यह चुनाव कि इन साथ्यों के लिए एक संदेश है आधनियत समापती जी अब कॉंग्रेस पार्टी कि 2024 से एक पर जीवी कॉंग्रेस पार्टी के रुप से जानी जाएगी कि 2024 से जो कॉंग्रेस है वो पर जीवी कॉंग्रेस है और पर जीवी वो होता है जो जिस शरीर पर उस शरीर के साथ रहता है यह पर जीवी उसी को ही खाता है कॉंग्रेस भी जीश पार्टी के साथ गड़बंदन करती है उसी के वोट था जाती है और अपनी सहयोगी पार्टी की इवत पर वो फलती भूती है और इसलिए कॉंग्रेस पर जीवी कॉंग्रेस बन चुकी है मैं जब परजी भी कह रहा हूं तो तच्छों के आधार पर कह रहा हूं आधनियत सभापती जी मैं कुछ आंकड़े आपके माद्रम से सदन को और इस सदन के माद्रम से देश के सामने रखना चाहता हूं जहां जहां भाजपा और कॉंग्रेस का सीधा मुकाबला था या जहां कॉंग्रेस मेजर पार्टी थी और साथी के पाद ये जो तीन सिपे थी वहां कॉंग्रेस का स्ट्राइक रेट सीर पर सिर्फ पर सिर्फ थे किसी दल ने उनको कुछ दे दिया मोका ऐसे राज्यों में कॉंग्रेस जुनियर पार्टर दी उनका स्ट्राइक रेट फिप्टी परसेंट है और कॉंग्रेस की 99 सीटों में से ज़्यादा तर सीटे उनके सयोगों ने उनको जिताया है और इसलिए मैं कहता हूँ ये परजी भी कॉंग्रेस है सोला राज्यों में जहां कॉंग्रेस अकेले लड़ी वहां उसका वोर्ट शेर इस चुनाओं में गिर चुका है आद ये सभापती जी गुजराप, छतिशगर्ड और मध्यपदेश इन तीन राज्यों में जहां कॉंग्रेस अपने दम पर लड़ी और 64 में से, 64 में से, सिरफ दो सीठ जीत पाई है इसका साप मतलब है कि इस चुनाओं में कॉंग्रेस पूरी तरह परजिवी बन चुकी और अपने सयोगी दलों के कंदे पर उन्होंने चड़ करके ये सीतों का आंकड़ा बढ़ाया है अगर कॉंग्रेस ने अपने सयोग्यों के जो वोट खाए हैं वो अगर न खाए होते तो लोग्त जभा में उनके लिए इतनी सीटे जीत पाना भी बहुत मुश्किल था आदेनिया जभा पती जी अईसे समय एक अवसर आया देश ने विकास के रास्ते को चुना है देश ने विच्षीद भारत के सपने को शाकार करें का मन बना लिया है तब भारत को एक जुड होकर संबुरुद्धी का नया सफरताय करना है ऐसे समय ये देश का दुर्भाग्य है कि हिंदुस्तान में छेश छेश दसक तक राज करने वाली कॉंग्रेस पार्टी अराजगता फरलाने में जिती हुई है ये दक्षिन में जाकर उत्तर के लोगों के खिलाब बोलते हैं ये उत्तर में जाकर के पस्चिम के खिलाब जहर उगलते हैं पस्चिम के लोगों के खिलाब बोलते हैं महपुरुसों के खिलाब बोलते हैं इन्होंने वासा के आधार पर बांटने की हर कोशिश की है जिन्नेताओं ने बेज के हिस्से को भारत से अलग करने की बकालत की थी उनको सौंसद की टिकट देने तका जुर्बा गिया हमें देखना पड़ा जो कॉंग्रेस पार्टी ने पाप किया कॉंग्रेस पार्टी खुले आम एक जाती को दूसरी जाती के खिलाब लड़ाने के लिए रोज नईने नेरेटिव कर रही है नए तय अफ़ाएं फाला रही है आजनियस सभापती जी देश के एक हिस्से के लोगों को हीन बताने की प्रवति का भी कॉंग्रेस के लोग बढ़ावा दे रहे हैं आजनियस सभापती जी कॉंग्रेस के देश में आर्थी अराजक्ता फैलाने के दिसा में भी सोची समजी चांस चल रही है चुनाओ के दोरान जो बाते की गई राज्जों में उनके राज्जों में जिस प्रकार से आर्थिक कदम ये उठा रहे हैं ये वो रास्ता आर्थिक आराजक्ता के तरफ बेश को गसीटने वाला है उनके राज्य देश पर आर्थिक बोज बन्या है ये खेल जान बुच करके खेला जा रहा है मंचों से साब साब गोशना की गई अगर इनके मन का परणाम नहीं आया चार जुन को देश में आग लगा दी जाएगी लोगी खट्टे होंगे अराजक्ता फ्हलाएंगे ये अधिकृत रुप से अबहान किये गए ये अराजक्ता फ्हलाना इनका मकसद है भारत की लोग तांत्रिक प्रक्रिया को सवालों के घेरे में लाकर अराजक्ता फ्हलाने का प्रयास किया गया है प्रक्रिया को लेकर जो अराजक्ता फ्हलाई गई देश के लोगों में गुम्रा करने का जो खेल खेला गया पूरी इको सिस्ट्रीम इस बात को बल देती रही क्याकि उनके राजनिति मक्सद पूरे हो आधनियत सभापती जी देश को दंगों में जोंकने के भी कुछ सीत प्रयास पूरे देश में देखे हैं आधनियत सभापती जी आज कल सिंपथी गेन करने का एक नई ड्रामे वाजी शुरू की गई है नया खेल खेला जा रहा है मैं एक किस्टा सुनाता हूँ एक बच्चा स्कूल से आया और जोर जोर से रोने लगा और उसकी माँ भी डर गई क्या हो गया बहुत रोने लगा और पिर कहने लगा मा मुझे आज कुल में मारा गया आज कुल में मुझे उसने मारा आज कुल में मुझे इसने मारा और जोरो जोरो से रोने लगा माप परिशान हो गई उसने उसे पूछा कि बेटा बात क्या थी लेकिन वो बता नहीं रहा था बच रो रहा था मुझे मारा मुझे मारा बच्चा ये नहीं बता रहा था कि आज स्कूल में उस बच्चे ने किसी बच्चे को माँ की गाली दी थी उसने ये नहीं बताया किसी बच्चे की कितावे उसने फाड भी थी उसने ये नहीं बताया कि उसने टीचर को चोर कहा था उसने ये नहीं बताया कि किसी का टिफिंग चुला करके खा गया था हमने कल सदन में यही बचकाना हरकत देखी है कल यहां कल यहां बालत बुद्धी का विलाब चल रहा था मुझे मारा गया मुझे इसने मारा मुझे उसने मारा मुझे यहां मारा मुझे वहां मारा यह चल रहा था आधनिये सभापती जी सिंपती हासिल करने के लिए यह नया ड्रामा चलाया गया है लेकिन देजे सच्चाई जानते हैं कि यह हजारो करोर रुपिये उसकी हेरा फेरी के मामले में जमानत पर बहार है यह ओभी सी वर्क के लोगों को चोर बताने के मामले में सजा पाचुके हैं इनको देश्ची सर्वोच्च अदालत पर गैर जिम्वेदाराना बयाम देने को बाद माफी मागनी पड़ी है इन पर महान व्यक्तित्व का अपमान करने का मुकदमा है इन पर देश की सबसे बड़ी पार्टी के जश्कों हत्यारा कहने का मुकदमा चल रहा है इन पर अनेग नेताओं अधिकारियों संस्थानों पर जूठ बोलने के गंबीर आरोप है और वो केस चल रहे हैं आधनियत सभापती जी बालक बुद्धी में ना बोलने का ठिकाना होता है और नहीं बालक बुद्धी में व्यवहार का कोई ठिकाना होता है और जब यह बालक बुद्धी पूरी तरह सभार हो जाती है तो सदन में भी किसी के गले पड़ जाते हैं यह बालक बुद्धी अपनी सीमा एक खो देती है तो सदन के अंदर बैट मिकर के आखे मारते हैं आखे मारते हैं इनकी सच्चाई आधनिय सभापती जी अब पुरा बेश समझ गया है एसलिए आज देश इनसे कह रहा है तुमसे नहीं हो पाएगा तुमसे नहीं हो पाएगा तुमसे नहीं हो पाएगा तुमसे ना फॉक पाएगा बेटे मानसर सुप्रीच आधनिय देगे तुलसिदाज जी कह गए है अगिलेज जी तुलसिदाज जी कह गए है जूठई लेना जूठई देना जूठई भोजन जूठई चबेना कुछ सिदाजी ने कहा है जूठई लेना जूठई देना जूठई भोजन जूठई चबेना कॉंग्रेस ने जूठ को राजनीती का हत्यार बनाया कॉंग्रेस के मूँ यूठ लग गया है जैसे वो आदम घुर अनिमल होता है न जिसको लहूद मूँ पे लग जाता है आगने सबापती जी कॉंग्रेस के मूँ जूठ का खुन लग गया है देश ने कल एक जुलाई को खटा खट दिवस भी मनाया है एक जुलाई को लोग अपने बैंक अकाउंट चेक कर रहे थे केस आठ हजार पान्सो रुपए आये की नहीं आये यह जूठ नेरेटिव का परणाम देखिए इसी चुनाओं में कॉंग्रेस ने देश वास्यों को गुमरा किया माताओं बैनों को हर महिने आठ हजार पान्सो रुपए देने का जूठ इन माताओं के बैनों के दिलों को जो चोट लगी है ना वो शाप बन करके यह कांग्रेस को तबह करने वाली है आदनियत सभा पती जी इवी एम को लेकर जूठ संभीदान को लेकर जूठ आरंजण को लेकर जूठ उससे पहले राफेल को लेकर जूठ H.A.L. को लेकर के जूठ L.I.C. को लेकर के जूठ बैंको को लेकर जूठ परमचारियों को भी बढ़काने के प्रयास हुए होसला तो इतना बढ़ गया कि कल सदन को भी जुम्रा करने का प्रयास हुआ कल अगनी वीर को लेकर सदन में जूठ बोला गया कल यहां परपूर असत्य बोला गया यह एमस्पी नहीं दिया जा रहा है अद्धजी संविधान की गरीमा से खिलवाड यह सदन का दुरभाग्य है और अनेक बार लोग सबा में जीत करके आए लोग सदन की गरीमा के साथ खिलवाड करें यह सोभा नहीं देता है आधनियत सभापती जी जो दल साथ साथ साल तक यहां बैटा है जो सरकार की कामों को जानता है जिसके पास अनुभवी नेताओं की स्रिंकला वेजब अराजब ताके इस रास्ते पर चले जाएं जूट के रास्ते को चूल ले तब बेश गंवीर संकट की तरफ जा रहा है इसका सबूत मिल रहा है आधनियत सभापती जी सदन की गरिमा से खिलवार यह हमारे संविदान निर्माताओं का प्मान इस देश के महापुर्शों का प्मान है देश के लिए आजादी के लिए बलिदान देने वारे बीर सबूतों का प्मान है और इसलिए आधनियत सभापती जी मैं जानता हूँ आप बहुत सरुदई है आप उदार मन के मालिक है आप संकट के समय भी हलकी फुलकी मुझी मुझी मुश्कान के साथ चीजों को जेल लेते है लेकिन आधनियत सभापती जी अब जो हो रहा है कल जो हुआ है वो गंबीरता से लिए बिना संसदिये लोकतंत्र को हम रक्षित नहीं कर पाएंगे आधनियत सभापती जी इन हरकतों को बालग बुद्धी कह करके बालग बुद्धी मान करके आम नजर अंदाज नहीं करना चाहिए कतई नजर अंदाज नहीं करना चाहिए और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसके पीशे इरादे नेक नहीं है इरादे गंबीर खत्रे के हैं और मैं देश वाचियों को भी जगाना चाहता हूँ इन लोगों का जूट हमारे देश के नागरिकों की विवेक बिद्धी पर आशंका व्यक्त करता है उनका जूट देश के सामान्य विवेक बुद्धी पर एक तमाचा मारने की मिरलज्य हरकत है आदनियत सभापती जी ये हरकते देश की महान परंपराओं पर तमाचा है आदनियत सभापती जी इस सदन की गरिवा बचाने का बहुत बड़ी जिम्मेदारी आप पर है सदन में सुरू हुई जूट की परंपरा पर कठोर कारवाइब करेंगे ये देश वास्यों की भी और इस सदन की भी अपेक्षा है आदनियत सभापती जी कॉंगरेस ने संविधान और आरक्षन पर भी हमेशा जूट बोला की आज मैं एक सो सालीस करोर बेश वास्यों के सामने सच्चाई रखना चाहता हूँ बड़ी नमरता पुरवक रखना चाहता हूँ कि देश वास्यों ने भी इस सत्य को जानना बहुत जरूरी है आदनियत सभापती जी आपातकाल इमर्जंसी का पचासवा वर्षा है इमर्जंसी सीर पर स्रप सत्ता के लोब के खातर ताना शाही मांचिक्ता के कारां कि देश पर थोपा गया ताना शाही सासन था और कंगरेस कि दुरूर्टा की सभी हदे पार कर चुके उतने अपने ही देश वास्यों पर कूर्टा का पंजा फालाया था और देश के ताने बाने को छिन भी छिन करने का पाप किया आदनिये सभावती जी सरकारों को गिराना मीडिया को दबाना हर करना में संभीदान की भावना के खिलाब संभीदान की दाराओं के खिलाब संभीदान के एक एक सब्द के खिलाब थे ये वो लोग हैं जिनोंने प्रारंब से देश के दलीतों के साथ देश के पिछडों के साथ गोर अन्याय किया है अधरिया सभापती जी और इसी कारण से बाबा साब अंबेड करने कॉंग्रेस की दलीत विरोधी पिछडे विरोधी मांजिक्ता के कारण नहरू जी की कैमिनेट से इस्तिफा दिया था उन्होंने परदा फास किया था कि कैसे नहरू जी ने दलीतों पिछडों के साथ अन्याय किया और बाबा साब अंबेड करने कैमिनेट से इस्तिफा देते इस विवाएं जो कारण बताए थे वो कारण इनके चरीत्र को दर साते हैं बाबा साब अंबेड कर जी ने कहा था मैं सरकार द्वारा अनुसुची जात्यों की उपेख्षा पर अपने अंदर उत्पन आक्रोश को रोक नहीं सका यह बाबा साब अंबेड करके शब्द है अनुस्ची जात्यों की उपेख्षा इसने बाबा साब अंबेड कर को अक्रोशित कर दिया बाबा साब को सीधे हमले के बाद नहरू जी ने बाबा साब अंबेड करका राजनितिक जीवन खत्प करने के लिए पूरी ताकत लगा दी आधनिये सभापती जी पहले शडियंते पुरवक्त बाबा साब अंबेड करको चुनाओं में हरवाया गया आधनिये सभापती जी अराया इतना ही नहीं उन्होंने बाबा साब अंबेड करके इस पराजय की उसका जस्त मनाया खुशी मनाई और और खुशी उन्होंने व्यक्त की आधनिये सभापती जी एक पत्र में ये लिखीत है इस खुशी का आधनिये सभापती जी बाबा साथ की तरह ही दलित नेता बाबू जग जिवन राम जी को भी उनका हक नहीं दिया गया एमर्जंसी के बाद जग जिवन राम जी का पी एम बनने की संभावना थी इंद्रा गांदी जी ने पक्का किया कि जग जिवन राम जी किसी भी हालत में पी एम न बने और एक किताब में लिखा गया है कि किसी भी कीमत पर जग जिवन राम प्रदान मंत्री नहीं बनने चाहिए अगर बनी गए तो वो हटेगे नहीं जिन्दगी पार ये इंद्रा जी गांदी का कोड उसकिताब में है कॉंग्रेस ने चौधरी चरनसी जी के साथ भी यही बहवार किया उनको भी नहीं छोडा था पिछणों के नेता कॉंग्रेस पार्टी के देख्ष बिहार के सपूत सिताराम केस्ट्री के साथ भी अपमानित वहवार करने का पाफ इसी कॉंग्रेस ने प्रिया तो आधनिय सभापती जी कॉंग्रेस पार्टी प्रारम से ही आरक्षन की गोर विरोधी रही है नेहरू जी ने तो मुख्य मंत्रियों को चिठ्ठी लिख करके साप साप सब्दों में आरक्षन का विरोध किया था कॉंग्रेस के एक प्रधान मत्री स्रिपति इंद्रा गांधी जी ने मंडल कमिशन का रिपोर्ट थन्रे बक्से में सालों तक दबाए रखा था आधनियत सभापती जी कॉंग्रेस पार्टी के तीसरे प्रधान मत्रिये शिमान राजीव गांधी और जब विपक्ष में थे उनका सबसे लंबा भाशान आरक्षन के खिलाप था वहाज भी संसर्थ के रेकॉर्ड में उपलब्द है कि आधनियत सभापती जी मैं आज एक गंबीर विशह पर आपका और देश वास्यों का ध्यान आकरशित करना चाहता हूं कल जो हुआ कि इस देश के कोटी कोटी देश वासी आने वाली सद्यों तक माप नहीं करेंगे आधनियत सभापती की 131 साल पहले 131 यर पहले स्वामी विवेका नंजी ने शिकागों में कहा था मुझे गर्व है कि मैं उस धर्म से आता हूं जिसने पूरी दुनिया को सही स्विक्रूता और वैस्वीक स्विक्रूती सिखाई है 131 साल पहले हिंदू धर्म के लिए विवेका नंजी ने अमेरिका के शिकागों में दुनिया के दिग्यजों के सामने कहा था हादनिय सभादपती जी हिंदू सहंचिल है हिंदू अप्रत्व को ले करके जीने वाला समू हुआ है इसी कारण भारत का लोगतंत्रा भारत की इतनी विवीत्ता है उसका वैवीत्त की विरारत आज उसी के कारण पनपी है और पनप रही है अधनिय सभादपती जी गंबीर बात है आज हिंदूओं पर जूठा आरोप लगाने की साजिस हो रही है गंबीर सडियन पर हो रहा है अधनियत सभापती जी अधनियत सभापती जी अधनियत सभापती जी यह कहां गया हिंदू हिंसक होते हैं यह आपने संस्कार यह आपका चरित्र यह आपनी सोच यह आपनी नप्रत इस देश के हिंदूओं के साथ यह करना में अधनियत सभापती जी यह देश सताव योता इसे भूलने वाला नहीं है कुछ दिल पहले हिंदू हमें जो शक्ती की कलपना है उसके मिलास की गोचना की गई थी आप किस शक्ती की मिलास की बात करते हैं कि भी है जो आसे कि सज्यों से शक्ती का उपास रहे हैं ही मेरा बंग्याल माधुर्गा की पुझा करता है शक्ती की उपासरा कि बंग्याल माकाली की पासरा करता है सबर्पीत भाव से करता है आप उस शक्ति के मिनाज की बाते करते हो यह वो लोग है जिन्होंने हिंदू आतंकबार यह शब्द गढ़ने की कोशिश की थी इनके साथी हिंदू धर्ण को इसकी कुलना देंगू मैलेरिया ऐसे सब्दों से करें और यह लोग तालिया बिजाए यह देश कभी माप नहीं करेगा कि आदेनियत सभापती जी एक सोची समझी रणवीति के तहट इनका पूरा एको सिस्टेम हिंदू परंपरा हिंदू समाथ इस देश की संस्कृति देश की विरासाथ इसको नीचा दिखाना उसे गाली देना उसे अपमानित करना हिंदू का मजाक उड़ाना इसे फैशन बना दिया है और उसको सवरक्षन देना का काम अपने राजनितिक स्वात के लिए ऐसे तत्व कर रहे हैं आधनियत सभापती जी माने सदेज प्लीज आधनियत सभापती जी हम बच्चपन से शीखते हुए आए हैं गाउं का हो शहर हो का हो गरीब हो अमीर हो इस देश का हर बच्चा बच्चा ये जानता है इश्वर का हर रूप आधनियत सभापती जी इश्वर का हर रूप दर्शन के लिए होता है इश्वर का कोई भी रूप नीजी स्वार्थ के लिए प्रदर्शन के लिए नहीं होता है जिसके दर्शन होते हैं उसके प्रदर्शन नहीं होते हैं बादर्य सभापती जी हमारे देवी देवताओं का पान एक सो चालिस करोर देश वाचों के दिलों को गहरी चोच कहुंचा रहा है नीजी राज रितिक स्वाथ के लिए इस्वर के रूपों का इस प्रकार से खेल आदर्य सभापती जी ये देश कैसे माप कर सकता है आदर्य सभापती जी सदन के कल की द्रशों को देख करके अब हिंदू समाज को भी सोचना होगा क्या ये अप्मान जरक बयान संयोग है या कोई प्रयोग की तयारी है ये हिंदू समाज को सोचना पड़े है आदर्य सभापती जी हमारी सेना ये देश का अभिमान है सारे देश को उनके साहस और हमारी सेना की विर्टा पर गर्वा है और आज सारा देश देख रहा है हमारी सेना ये हमारा डिपेंस रक्तर आजादी के बाद इतने सालों में जितना नहीं हुआ इतने रिफॉर्म हो रहे हैं हमारी सेना को आदूनिक बनाया जा रहा है हर चुनोत ये को हमारी सेना मुत और जवाब दे सके इसलिए युद्ध के सामर्थ वाली सेना बनाने के लिए हम बरपूर प्रयास कर रहे हैं रिफॉर्म कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं देश की दुरक्षा का मकसद ले करके बिते कुछ सालों में बहुत सारी चीजे बदली है सीडियास का पड़ बनेने के बाद इंटिग्रेशन और ससक्त हुआ है आदनी सभापती जी हमारी ससस्त्र सेनाओं के बीच उनके सैयोग से जो लंबे समय से युद्य सास्त्र के निसातों का मत था कि भारत में ठीटर कमांड जरूली है आज मैं संतोस के साथ कह सकता हूँ कि सिडियास लवस्ता बनने के बाद देश में सुरक्षा के लिए जरूरी ठीटर कमांड की दिसा में प्रगती हो रही है आजर्णियस सभावती जी आत्मंदिर भर भारत उसमें हमारी सेना को आत्मंदिर भर बनाना उसकी भी बहुत बड़ी महत्वपों भूमिता निबाई जा रही है हमारी देश की सेना युवा होनी चाहिए सेना दुश्मनों के दास खट्टे करने के लिए होती है हमें हमारे युवाओं उपर बरोसा होना चाहिए सेना में युवाओं की ताक्त बढ़ानी चाहिए और इसलिए हम लगातार युद्य योग्यव सेना बनाने के लिए रिफॉर्म कर रहे हैं समय पर रिफॉर्म ना करने के कारण हमारी सेना का बहुत दुख्षान हुआ है लेकिन ये सारवजेने बाते कहने योगे नहीं होने के कारण मैं मुरे मुझे को ताला लगा करके बैठा हूँ आदनिय सभापती जी देश की सुरच्छा एक गंबीर मसला होता आदनिय सभापती जी ऐसे रिफॉर्म्स का उद्देश किसी भी परिस्थिति में अब आयुद्य के रूप बदल रहे हैं समसादन बदल रहे हैं सफ्ट्र बदल रहे हैं टेक्निक बदल रही हैं ऐसे में हमें हमारी सेनाओं को उसी चुनोतियों के नुरुप तैयार करना ये बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है जिसको निभाने के लिए गालिया खा करके भी जूटे आरोप सै करके भी मूँ पर ताला लगा करके हम काद कर रहे हैं ऐसे समय के देश की सेना को आदूरिक बनाना सतेक्त बनाने के ऐसे समय कॉंग्रेस क्या कर रही हैं ये जूट फेला रहे हैं इस डिपेंस रिपांट के प्यासों को कमजोर करने का सरवर कर रहे हैं आदमिये सभापती जी दरसल कॉंग्रेस के लोग कभी भी बार्तियस सेनाओं को काक्यत वर होते नहीं देख सकते आदर्णिये सभापती जी कौन नहीं जानता कि नेरुजी के समय देश की सेनाए कितनी कमजोर होती थी हमारी सेनाओं में कॉंग्रेस पे जो लाखों करोरों के गोटा ले किये वो ही तरीका था जिस देश की सेना को कमजोर किया है ये देश की सेनाओं को कमजोर किया जल हो थल हो नब हो सेना की हर आवस्षक्ता में इन्होंने त्वेश आजाजवा तब से ब्रस्टाचार की परंपरा बनाए जीप को टाला हो पनदूपी गोटाला हो बोफोर्स गोटाला हो इन सारे गोटालों ने देश की सेना की ताकत को बढ़ने से रोका है वो भी एक वक्त था अधनिया सभापती जी कांग्रेस के जमाने में हमारी सेनाओं के पास बुलेट ट्रूप जैकेट भी नहीं हुआ करते थे सत्ता में रहते हुए देश की सेना को तो बर्बाद किया ही किया उसको कमजोर किया ही किया लेकिन ये कार्णा में विपक्ष में जाने के बाद भी चलते रहे विपक्ष में जाने के बाद भी सेना को कमजोर करने के लगाता प्रयात होते रहे जब ये कांग्रेस सरकार में थे तो फाइटर जैट नहीं लिए और जब हमने कोशिज की तो कांग्रेस हस्टर की साजिस पर उतर आई फाइटर जैट एरफॉर्स तक न पहुँच पाए इसके लिए साजी से की गई और आदर्णिय सभापती जी ये बालग बुद्धी देखिए के रफैल के छोटे छोटे खिलोने बना करके उडाने में मजा लेते थे देश की सेना का मजा उडाते थे अध्यक जी कॉंग्रेस ऐसे हर कदम का हर रिफॉर्म का विरूद करती है जो बारत की सेना को मजबूती दे बारत की सेना को मजबूत बनाए माने सदशों सभा की कारवाई माने प्रदान मंजीज के भाशन तक के बढ़ाई जाती है और सभा की कारवाई सारी कारवाई पूर्योरत तक बढ़ाई जाती है आज इंडिया सभापती जी समय देने के लिए और समय के विश्थार करने के लिए मैं आपका रुदेश्या भार वेक्ता करता हूँ आज इंडिया सभापती जी अब कॉंग्रेस के लोगों को यह पता चल गया है कि हमारे नव जवानों की उर्जा हमारे साइनिकों का आत्म बढ़ ही हमारे ससस्त्रबरों की सबसे बड़ी शक्ति है और अब इस पर हमला करके और एक नया तरीका सेना में बड़ती को लेकर सरा सर जुट ठलाया जा रहा है ताकि लोग मेरे देश के नव जवान मेरे देश की रक्षा करने के लिए सेना में न जाए उनको रोकने के लिए सड़यंत्र हो रहा है आधनियत सभापती जी मैं सदन के माध्यम से जानना चाहता हूं आखिर इसके लिए कॉंग्रेस हमारी सेनाओं को कमजोर करना चाहती है कि इसके फाइदे के लिए कॉंग्रेस वाले सेना के समंद में इतना जूट पहला रहे हैं आधनियत सभापती जी गौन रैंग वन पेंशन को लेकर देश के स्वीर जवानों को उनकी आखों में दूल जोकने का प्रयास किया गया आधनियत सभापती जी हमारे देश में श्रीमती इंदराग गांधी जी ने वन रैंग वन पेंशन की बवत्ता को खत्प किया था दसकों तक कॉंग्रेस ने इड़ रैंग वन पेंशन को लागू नहीं होने दिया और चुनाब जबाये तो पांचो करोड रुपया दिफाकार बिवरुत का सेना नायकों को मुरग बनाने की कोशी से भी की गई लेकिन उनका इरादा था हो सके उतना वन रैंग वन पेंशन को टालते रहना एंडिये सरकार ने वन रैंग वन पेंशन लागू की और आदेनिये सभापती जी भारत के पास संसाखन कितने ही सिवित क्यों नहों लेकिन उसके बावजुद भी महोदया ने अपने उद्वोशन में पेपर लीग पर भी चिंता जताई हैं मैं भी देश के हर ज्यार्थी को देश के हर नवजवानों को कहूंगा कि सरकार ऐसी गटनाओं को रोकने के लिए अत्यंत गंबीर है और युद्वस्तर पर हम अपनी जिम्मेवारियों को पूरा करने के लिए एक के बाद एक कदम उठा रहे हैं जिवाओं के बविश्य के साथ खिलवार करने वालों को कत्ताई छोड़ा नहीं जाएगा नीट के मामले में पूरे देश में लगातार जिरप्तारिया कीदा रही है केंदर सरकार पहले ही एक कड़ा कानून बना चुकी है परिशा कराने वाले पूरे सिस्टिम को कुक्ता करने के लिए जरूरी कदाम उठाए जा रहे है आज एंडिये सभापती जी एंडिये सरकार ने बीते दस वर्षों में विकास को अपना सबसे बड़ा संकल्प बनाया है आज हमारे सामने भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बनाने का संकल्प है आज हमारे सामने आज आज आजी के इतने सालों के बार पीने का शुद्ध पानी पहुंचाने के लिए हर गल्च जल पहुंचाने का हमारा संकल्प है आजनिया सबापती जी और गरीब को आबाद देना ये हमारा संकल्प है आजनिया सबापती जी बारत की बिश्व में जैसे जैसे ताकत उबर रही है हमारी सेनाओं को भी आत्मन निर्भर बनाने का हमारा जर्द संकल्प है आजनिया सबापती जी ये यूग फरीत यूग है ये यूग ग्रीन एरा है और इसलिए दुनिया जो ग्लोबल बार्मिंग चे लड़ाई लड़ रही है उसको एक बहुत बड़ी ताकत देने का काम भारत ने बिड़ा उठाया है हमने रिन्यूबल एनर्जी का भारत पावर हाउस बने उस दिशा में एक के बाद एक कदम उठाये है और उसको एक्षीव करने का हमारा संकल्प है आधनियस सभाबती जी बविश्च ग्रीन हाइड्रोजन से जुड़ा है यह वेहिकल से जुड़ा हुआ है भारत को ग्रीन हाइड्रोजन का हब बनाने के लिए भी हम पूरी तरह संकल्प बद्ध है आधनियस सभाबती जी 21 सदी आज भारत 21 सदी को भारत की सदी बनाने के लिए जिन संकल्पों को ले करके हम चले हैं उसमें इंट्रास्टेक्टर की भी बहुत बड़ी भूमी का है हमें आधनियस सभाबती जी जितना निवेश भारत में इंट्रास्टेक्टर के लिए हुआ है वो इतना पहले कभी नहीं हुआ है और जिसका लाबाद देश्वासी देख रहे हैं देश में बहुत बड़े पैमाने पर रोजगार और स्वरोजगार के अवसर बन रहे हैं उसको अब विस्तार हो उसको एक नए रूप रंग मिले आधुलिक भारत के आवश सकता होगा निवसार स्कील डेवलिप्मेंट हो और उसके आधार पर इंडिस्ट्री 4.0 में भी बारत लीडर के रुपे उपरे और हमारे नवजवानों का बवीश भी समरे उस दिशा में हम काम कर रहे हैं आदेनिया सभापती जी एक स्टड़ी है कि पिछले 18 साल में ये स्टड़ी बड़ा महतुपन है ये दिन कहता है कि पिछले 18 साल में प्राइवेट सेक्टर में जॉब क्येशन में आज सबसे बड़ा रेकॉर्ड बना है 18 साल में सबसे बड़ा रेकॉर्ड बना है आदेनिया सभापती जी आज भारत डिजिटल पेमेंट सिस्टेम पूरी दुनिया में एक उदाहारन बना है बिश्व के लोग मैं जी 20 समूम है जब भी गया बारत की डिजिटल इंडिया मुवमेंट को लेकर के डिजिटल पेमेंट को लेकर के विश्व के समूरुद्ध देशों को भी अचरज होता है और बड़ी जिग्यासा के साथ हमें सवाल पूछते हैं ये भारत की सभलता की बहुत बड़ी कहानी है माने सदेशे प्लीज ये तरीका ठीक नहीं है आदेनिये सवापतिनी जैसे जैसे भारत आगे बढ़ रहा है स्वाबाविक है पतीस परधा भी बढ़ रही है और चुनोतियां भी बढ़ रही है जिन्हें बारत की प्रगती से दिक्कत है जो बारत की प्रगती को चुनोती के रुपे देखते हैं वो गलत हद करने भी अपना रहे हैं ये ताकते हैं हारत की डेमोक्रसी डेमोग्राफी और डाइवर्सिटी पर हमला कर रही है और ये चिंता शिर्फ मेरी नहीं है ये चिंता सिर्फ सरकार की नहीं है यह चिंता श्रिफ ट्रेजर इबेंच की नहीं है आदर्णिय सभापती जी देश की जंता और माननिय सुप्रीम कौर्ट तक सब को इन बातों से चिंतिग है सुप्रीम कौर्ट ने जो कहा है वो कौर्ट मैं आज सदन के सामने रखना चाहता हूँ सुप्रीम कौर्ट का एक कौर्ट देश के करोरो करोरो लोगों के लिए भी कैसे कैसे संकट हाने की संभावनाई दिख रही है इसकी तरफ इशारा करता है आधनिय सभावती जी सुप्रीम कौर्ट ने अपने एक जज्जमेंट में बड़ी गंबीरता पुर्वक कहा है और मैं कोट पढ़ता हूँ ऐसा लगता है इस महान देश की प्रगति पर संदेश प्रगट करने उसे कम करने और हर संभर मोर्चे पर उसे कमजोर करने का एक ठोश प्रयास किया जा रहा है यह सुप्रिम कोट की बात पढ़ रहा हूँ सुप्रिम कोट आगे कह रही है इस तरह के किसी भी प्रयात्न या प्रयास को आरंब में ही रोक दिया जाना चाहिए देख की सुप्रिम कोट का एक ठोश है आधनिय सभापती जी सुप्रिम कोट ये जो भावना व्यक्तकी है इस पर हम यहां वाले या भावाले सदन में है उन्होंने सदन ये बार उन्होंने सबको गम्मीरता से विचार करने की आवश्यक्ता है कि आधनिय सभापती जी भारत में भी कुछ लोग है जो ऐसी ताकतों की मदद कर रहे हैं बेश्वाच्यों को ऐसी ताकतों से सतर करने की जरुद है आधनिय सभापती जी 2014 में सरकार में आने के बाद देश के सामने एक बहुत बड़ी चुनोती कॉंग्रेस के साथ ही कॉंग्रेस का इको सिस्टिम भी रहा है ये इको सिस्टिम ये इको सिस्टिम से मिली खाथ पानी इसके द्रम पर इक कॉंग्रेस की मदद से ये इको सिस्टिम सतर साल तक फला फुला है मैं आज सभापती जी इस इको सिस्टिम को चेताओं नहीं देता हूं मैं इको सिस्टिम को चेताना चाहता हूं एको सिस्टिम की जो हरकत हैं जिस तरह इको सिस्टिम ने ठान लिया है कि देश की अस्यात्रा को रोक देंगे देश की प्रगति को डिरेल कर देंगे मैं आज एको सिस्टिम को बता देना चाहता हूं उसकी हर साजिस का जवाब अब उसी की बाँ सामें मिलेगा यह देश देश विरोधी साजिसों को कभी भी स्वितार नहीं करेगा आधनियत सभापती जी यह ऐसा कालखंड है जब दुनिया भारत की प्रगति को बहुत गंबीरता से ले रही है हर बारी की को नोटिस कर रही है आधनियत सभापती जी अब चुनाव हो चुके हैं एक सो चालिस करोर देशवास्यों ने बास साल के लिए अपना निर्णय जनादे दे दिया है आवशक है कि विक्सित भारत के निर्मान के लिए इस संकल्प को सिद्धी में बदनने के लिए इस सदन के सभी मान्य सदस्यों का योगदान होना चाहिए मैं उन सबको निमंत्रित करता हूं कि विक्सित भारत के संकल्प को पूर्र करने के लिए आप भी जिम्मेवारी के साथ आगे आईए देश हीत के विशह पर हम सांस चले मिलकर के चले और देश वाच्यों के आसा कांशाओं को पूरा करने में हम कोई कमी न रहने देए अधनिय सभापती जी पॉजिटिव राजनीती भारत के इस कालखन में बहुत आवश्यक है और मैं हमारे साथी पक्षों को भी कहना चाहूंगा इंडी गडबंदन के पक्षिके लोगों को कहना चाहूंगा कि आप आईये मदान में गुड़ गवर्नस पर स्पर्दा करें जहां जहां आपकी सरकारे हैं वो एंडीय की सरकारों के साथ गुड़ गवर्नस पर स्पर्दा करें डिलिवरी पर स्पर्दा करें लोगों की आता इंस अप्री करने पर स्पर्दा करें देश का भला होगा आ जाद एंडियाः सरा पती जी आप अच्छे कामों के लिए एंडियाइके साथ परदा करें में आप प्रिफोंस के मामले में हिमाइत करें जहां जापकी सरकारें यह वो रिफोंस से कदम बढ़ा हैं और वो भी देसी निवेश को आकर्शिस करें अपने अपने राज्यों में विजएसी निवेश ज्यादा आए इसके लिए प्रयास करें और उनको यह और पात राज्यों में कुछ सरकारे हैं क् ich करा i a ji sons परदाखे कि सरकारों स्फटदा करें सकारात्मं करें कुल गिल्यों को को जहां सेवा करने का मोका मिला है वहां पर रोजगार के लिए स्पर्दा करें कौन सरकार ज्यादा रोजगार देखी है इस परदा के लिए मैदान में आए एक तंदुर्ष परदा हो आदने सवाबती जी हमारे यहां भी कहा है कि गहना कर्मनों गती ही गहना कर्मनों गती है यानि कर्म की गती गहन है इसलिए आक्षे जूट फरेब डिबेट ऐसी जीतने के बजाएं कर्म से कुसलता से समर्पन भाव से सेवा भाव से जरा लोगों के दिल जीतने के लिए कोशिज होनी चाहिए आधनिय सभापती जी मैंने आधनिय सभापती जी इस समय चर्चा के बीच अभी मुझे एक दुखत खबर भी दी गई है यूपी के हाथ रसमें जो भगदर हुई उसमें अनेकों लोगों की दुखत मुर्ति होने की जानकारी आ रही है जिन लोगों की इस हाथ से मैं जान गई है मैं उनके प्रती अपनी सम्वेदन अव्यक्त करता हूँ मैं सभी गायलों के जल्द से जल्द ठीक होने की कामरा करता हूँ राज्य सरकार की देखरेग में प्रशासन राहत और बचाव कारे में जुटा हुआ है केंद्र सरकार के वरिष्ट उत्रप्रदेश सरकार के लगातार संपर्ग मैं है मैं इस सदन के माद्दम से सभी को ये भरोसा देता हूँ कि पीडितों की हर तरह से मदद की जाएगी आदनिय सभापती जी आज एक लंबी चर्चा और आपने देखा है मैं पहली बार लोग सभा में प्रवान मत्री के रुपे याँ सेवा के लिए आप लोगों ने अवसर दिया तब भी मुझे ऐसा ही मुकाबला करना पड़ा था 2019 में भी मुझे ऐसा ही मुकाबला करना पड़ा मुझे राज सभा में भी ऐसा ही मुकाबला करना पड़ा और इसलिए अब तो ये भी बड़ा मजबूत हो गया है मेरा होसला भी मजबूत है मेरी आवाज भी मजबूत है और मेरे संखल्प भी मजबूत है आधनिय सभापती जी ये कितनी संख्या का दावा क्यों न करते हो 2014 में जब हमाएं राज सभा में हमारी ताकत बहुत कम थी और चैर का भी जरा जुकाव दूसरी तरफ था लेकिन सीना तान करके देश की सेवा करने के संख्या दिगे नहीं ने देश वाच्छों को कहना चाहता हूं कि आपने जो फासला सुनाया है आपने हमें शेवा करने का जादेश दिया है ऐसी किसी रुकावटों से नमोदी डरने वाला है नए सरकार ने लेकिन संकल्पों को पूरा करके रहेंगे आधनिय सवापती जी जो नए सांसर्च उनके आये हैं उनको मैं विशेश सुप्तामराय देता हूं आधनिय सवापती जी न मानता हूं कि बहुत कुछ शिखेंगे समझेंगे और देश की नवलोगों की नजरों से गिरते हुए बतने का प्रयाद भी करेंगे इसलिए मैं उनको भी परमात्मा कुछ सद्भुद्धी दे मैं बालत्भुद्धी को भी सद्भुद्धी दे इस दपेक्षा के साथ आधनिय रात्पत्रती महुदया का जो उद्वोधन है उसके प्रती रजय से आभार व्यक्त करता हूं और आपको भी दगी आपने मुझे समय दिया विस्तार से मुझे बात बताने का मोका दिया और किसी का कुला हाल सत्य की आवाज को दबाने ही सकता है सत्य ऐसे प्रयातों के मिद्बता नहीं है और जूट को कोई जड़े नहीं होती है आदे ये सबापती जी जिन लोगों का उसर नहीं दिया वो उनकी पार्टी की जिम्मेवारी है वो आगे से अपने सांसोदों का ध्यान रखेंगे ये मैं अपेक्षा करता हूं आदे ये सबापती जी मैं सदन का भी धन्यवाद करते हुए मुझे बहुत आनन्द आया आज सब्सक्राइब क्या होती है वो आज मैंने जी करके देखा सब्सक्राइब क्या होता हुए उसको मैंने आज इसका साथ शाथ कार किया और इसलिए शबापती जी सब्सक्राइब करता हुए बहुत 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 धन्यवाद भी जी करता हुए दन्यवाद प्रस्ताओं पर सदस्दों ने अनेक शद्शोदन प्रस्तूद कियें अब मैं सभी शंश्दों को एक साथ सबह में मतदान के लिए रखता हूँ प्रश्ट निये कि मानने सद्शोदारा प्रस्तूद सभी शंश्दों को स्विकर्ट किया जाए जो सदस इसके पक्षमे हां कें जो सदस वीरोध में ना कें मेरे विचार में निर्ने नावालों के पक्षमवा संशोधन अस्यकर्थ हुए अब मैं राष्टपती के अवीभाशन पर ध़न्यवाद प्रस्ताओं को सभा के मतुदान के लिए रखता हूँ प्ष्टनी है कि महामहिम राश्पती जी की सेवा में निम्लिक्रिश्च शब्दों में एक समावेधन प्रस्तूत किया जाए कि इस सत्र में समवेथ लोगसवा के सदश्य महामहिम राष्ट पती जी के उस भाषन के लिए जो उन्होंने 27 जून 2024 को एक साथ संबेद संसत की दोनों सभाओं के समक्ष देने की किरपा की उनके अत्यन्त आभारी है जो सदश इसके पक्ष में हैं वहां के हैं जो ग्रोध में ना के हैं मेरे विचार में निन्ने हावानों के पक्ष में प्रस्ताओ सीकर्ट राख्षामंती जी ज़क्ष जी राष्ट पती जी के अभीवाशन के दोरां धन्यबाद प्रस्ताओ प्रजब चल्चा हो रही थी उस समय जब प्रधानमंत्री जी का संबोधन चल लाए था जिस प्रकार से विप्रक्ष के दौरा संसदीय मर्यादाओं का लगातार तार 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 जिस तरीके से किया गया है मैं यह प्रस्ताओं करता हूं कि स्कृत की यह पूरी पूरा सदन भर्षना करता है मानने सदश्श गन मैंने सभी मानने सदश्शों को परियाप्त समय परियाप्त अफसर दिया सभी दलों को देर राती तक बोलने का उसर दिया प्रतिपश्श के नेता को 90 मिनिट से ज़्यादा बोलने का उसर दिया लेकिन मानने सदश्श यह संसदिय परंप्राओं के अनरूप नहीं है यह आपका आचरन यह आपका विहार न तो संसदी आचरन के अनकूल है न देश के लोकतंत के लिए उचित है और देश आज देख रहा है कि जब महारे माननी सदन के नेता माननी प्रधान मंती जी अपनी बात कह रहे थे तो प्रतिपश के नेता मानने सदश्यों में बेल में आके कह रहे थे ये और संसदिय परंप्राओं के रूप उचित नहीं है और मैं आगे आके पिक्षा करता हूँ